14.2 एक दल का वर्चस्व। स्वतंत्रता के बाद होने वाले प्रथम तीन आम चुनावों उन्नीस सौ बावन, उन्नीस और उन्नीस सौ बासठ में कांग्रेस का ही दबदबा रहा। कांग्रेस ने देश के अधिकतर राज्यों में भी अपनी सरकार बनाई। हालाँकि इस दौरान केंद्र और ज़्यादातर राज्यों में एक ही दल का शासन रहा, लेकिन इस दल में लगभग सभी प्रमुख राजनैतिक विचारधाराओं के लोग शामिल थे। एक दल के दबदबे वाली इन परिस्थितियों में बड़ा राजनैतिक मुकाबला कांग्रेस के अपने भीतर विभिन्न गुटों के बीच होता था, जिससे पार्टी के भीतर लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं को मजबूती मिली। दूसरे राजनैतिक दल चुनाव तो लड़ते थे, लेकिन कांग्रेस को उल्लेखनीय चुनौती नहीं दे पाते थे। इसके बावजूद विपक्षी दल होने के नाते उन्होंने लोकतांत्रिक राजनीति की प्रक्रियाओं को स्थापित किया। धीरे धीरे दूसरे राजनीतिक दलों ने अपने आप को मजबूत करना शुरू कर दिया और कुछ दशकों में ही कांग्रेस को कड़ी टक्कर देने लगे। यह भारतीय लोकतंत्र की विशिष्टता है कि 20 से 25 वर्ष तक एक पार्टी के दबदबे के बावजूद यहाँ बहुदलीय व्यवस्था पनप पाई। 14.2.1 जमींदारी प्रथा का खात्मा, उन्नीस सौ उनचास से छप्पन। अंग्रेज़ शासनकाल में देश के अधिकांश भागों में जमींदारी प्रथा थी। हर क्षेत्र में इनके अलग अलग नाम थे, जैसे जमींदार, मालगुजार, गौटिया, जागीरदार आदि। वे शासन की ओर से किसानों से लगान इकट्ठा करते थे। उन्हें ज़मीन का मालिक माना जाता था। वे किसानों से मनमाने लगान वसूल करते थे और न देने पर उन्हें ज़मीन से बेदखल करते थे। पूरे गाँव पर उनका दबदबा था और सबको उनके लिए बेगार करना पड़ता था। स्वतंत्रता आंदोलन के समानांतर पूरे देश में किसानों का आंदोलन चल रहा था। स्वतंत्रता के बाद राज्य सरकारों का पहला काम था जमींदारी का खात्मा। लगभग हर राज्य में जमींदारी उन्मूलन, बेगारी समाप्ति और किसानों को भूमि वितरण संबंधी कानून बने। हमने पिछले अध्याय में देखा था कि किस प्रकार जमींदारों ने कानूनी अड़चने पैदा की और किस प्रकार संविधान के पहले संशोधन से उसका हल निकाला गया। 1956 तक पूरे देश में जमींदारी प्रथा समाप्त कर दी गई और जमींदारों के ज़मीन का पुनर्वितरण शुरू हो चुका था। इससे लगभग 200 लाख किसान परिवार लाभान्वित हुए और अपने जोत के मालिक बने।
ये प्रायः मध्यम दर्जे के किसान थे। इस तरह के प्रयासों से मध्यम किसानों के हालात तो सुधरे, मगर जमींदारों की ज़मीन पर अधिकार पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ। वे कई हथकंडे अपनाकर ज़मीन पर अपना अधिकार बचाने में सफल रहे। गरीब किसान और भूमिहीन अभी भी ज़मीन से वंचित रहे। 14.2.2 हिंदू कोड बिल उन्नीस सौ बावन छप्पन। पहले आम चुनाव से भी पहले संविधान सभा में हिंदू समाज में महिलाओं के अधिकारों को स्थापित करने, जातिवाद को कमज़ोर करने तथा देश भर में हिंदुओं के परिवार और संपत्ति संबंधित कानूनों को व्यवस्थित करने के उद्देश्य से एक व्यापक हिंदू कोड बिल तैयार किया गया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसको तैयार करके संविधान सभा में पेश करने में अहम भूमिका निभाई थी। प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू भी इसके समर्थन में थे। स्वतंत्रता आंदोलन में भी काफ़ी संख्या में महिलाओं व तथाकथित निम्न मानी गई जातियों की भागीदारी थी और वे अपेक्षा कर रहे थे कि स्वतंत्रता मिलते ही उनकी स्थिति में सुधार लाने के लिए कानून बनाए जाएँगे। इसी अपेक्षा को पूरा करने के लिए हिंदू कोड बिल तैयार किया गया था। हिंदुओं के बीच प्रचलित विभिन्न कानूनों के एकीकरण के अलावा यह बिल हिंदू समाज में कुछ महत्वपूर्ण सुधार लाना चाहता था। इनमें महत्वपूर्ण प्रस्ताव निम्नानुसार थे। पहला, अगर परिवार के मुखिया की मृत्यु बिना वसीयत बनाए हो जाती है तो उसकी संपत्ति में से उसकी पत्नी और पुत्रियों को पुत्रों के बराबर हिस्से मिलेंगे। पहले केवल पुत्रों को संपत्ति मिलती थी। पति या पत्नी के जीवित रहते दूसरा विवाह करना अवैध ठहराया गया। पहले यह केवल महिलाओं पर लागू था। तीसरा, पति व पत्नी दोनों को विशेष परिस्थितियों में तलाक मांगने का समान अधिकार। चौथा, अंतरजातीय विवाह को कानूनी मंजूरी। पांचवा, किसी भी जाति के बच्चे को गोद लेना वैध। परंपरावादी हिंदुओं ने इन प्रावधानों का कड़ा विरोध यह कहते हुए किया कि यह हिंदू धर्म से छेड़छाड़ है। इसके विरुद्ध सुधारवादी हिंदुओं व महिला सांसदों का कहना था कि जातिवाद का खात्मा और महिला व पुरुषों में समानता लाए बिना समाज में न्याय और समानता के सिद्धांत स्थापित नहीं हो सकते हैं।
इसे एक कानून की जगह चार अलग-अलग कानूनों के रूप में पारित किया गया। देश में सामाजिक बदलाव लाने व महिलाओं को समान अधिकार दिलाने की दिशा में यह एक निर्णायक कदम था। इस कानून के बहस के दौरान यह सवाल बार-बार उठा कि इस तरह का कानून केवल हिंदुओं के लिए क्यों और सभी धर्मों के लिए क्यों नहीं। संविधान के नीति निर्देशक तत्व में यह निर्देश रखा गया कि उचित समय पर पूरे देश में समान व्यक्तिक कानून लागू किया जाए।